कि अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो लाल रंग का बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी प्लेस करते हैं कि आप सभी का स्वागत हैं हमारे यूटू चैनल ब्राइट मैच में इस वीडियो में हम दो पर्मे संख्याओं के बीच की पर्मे संख्या पर अधारित प्रस्पन सीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला हमारा एक्जामपल एक हम लेते हैं कि दो और तीन के बीच एक पर्मे संख्या ग्याद करे यानि कि दो और तीन के बीच की एक पर्मे संख्या ग्याद करना है तो लिख सकते हैं यहाँ पे दो और तीन के इस बीच की पर्मे संख्या क्या करेंगे हम आसट के नियम से जो कि पिछले वीडियो अपर चुके हैं इसको इसको जोर देते हैं और दो से भाग देते हैं तो ढो जोड तीन बाठा दो क्योंकि ये दो एक और दो है इसलिए हम दो से भाग दिये दो तिन कितना हो गया पाँच बठाफ दो यही क्या होगा दो और तीन के बीच एक परिमेसंख्या हो गया हो ठीक है यादि हमारा अगरा एक्जाम पले एक है कि दो और तीन के बीच पांच परिने संख्या ग्यात करें तो हम क्या करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दो और करेंगे तो नो को जोरेंगे गया हम क्या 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 जैएं कितना हो जाएगा तांटेंगे ईसके बीच की परिमेश्थ कंख्या संख्या भाया हम क्या करेंगे इसके और इसके बीच की परिमे संख्या ग्याद करेंगे यानि कि दो और आपर लिखेंगे फिर दो और पाच बटे दो के बीच की परिमे शंख्या ठीक है इसके लिए हम क्या करेंगे चुकिक इसके और इसके बीछ की परिमे शंख्या ग्याद कर रहे हैं इस दो लोग को जो रहेंगे ठीक है दो पलस पास बटे 2 और बटा में 2 ठीक है इसका LCM लेंगे तो कितना हो जाएगा 2 यह कितना हो जाएगा। पांचार नव बटा दो और यह उलड़ जाएगा। एक वच्चे बटा के नीचे है। नादो है तो यह एक बटे दो होगा और इसको हम लिख सकते हैं नौ बटा चार यानि-कि इसके और इसके बीच की परमे संख्या नौ बटे 4 हुआ। ति तो देखें फिर हम क्या करेंगे फिर तीन और पास बटे दो कि के परवेशन का तीन और पाख सब्सक्राइड का बीच की अ क्मेर संख्या तो क्या करेंगे तीन और बाटे पाच तो तीन जोर पाच बाते दो अनुकर दो इसका LC हम लेंगे तो कितना हो जाएगा 2 तो 3 दूना कितना हो जाएगा यहाँ पे 6 और 2 से भाग देंगे 2 में 1 वार कटेगा तो 5 से कम 5 बटा की नीचे 2 और यह कितना हो जाएगा 6 5 11 बटा 2 और यह क्या होगा इसका दे उतकर हम कर देंगे ति कितना हो जाएगा 1 बटा 2 ति कितना 11 बटा 4 यानि कि 3 और 5 बटे 2 के बीच की जो परमे संख्या वह 11 बटा 4 हुआ फिर अब हम क्या करेंगे अब यह जो बीच की परमे संख्या 9 बटे 4 और 11 बटे 4 आया है उसके बीच की परमे संख्या ज्याद कर लेंगे तो यहां पर हम लिख सकते हैं फिर 9 बटे 4 और 11 बटे 4 के बीच की पड़ी में संख्या ठीका तो इसको क्या करेंगे फिर जोड़ेंगे 9 बटा 4 जोड 11 बटा 4 बटा 2 इसका इसका लगुत्तम कितना हो जाएगा 4 और 9 पलस 11 बटे 2 इसको लिख सकते हैं 11 9 कितना हो जाएगा 20 20 बटा 4 और गुना 1 बटा 2 2 से यह कैंसील हो जाएगा 10 बार तो लिख सकते हैं 10 बटा 4 इसके बीच की यह पड़ी में संख्या हो गया ठीक है चलिए एक और पड़ी में संख्या आजये होते हैं एक दो तीन चार और हमें घ्याद करना है तांच पड़ी में संख्या फीर अब हम क्या करेंगे अबEm ज़ीर गयार कर लेंगे है ना कोई जो इसमें आ रहा है उसमें से कोई 2 के बीच की जो पड़ी में संख्या गयार करेंगे वे 2 और 3 के बीच की ही पड़ी में संख्या होगा ठीक है तो अब हम क्या करेंगे 9 बटा 4 और 10 बटे 4 के बीच की पड़ी में संख्या ज्याद करेंगे ठीक है इसके लिए हमें क्या करना फिर से वही करेंगे 9 बटा 4 जोर 10 बटा 4 10 बटा 4 अब बटा 2 उपर का एल्सियम करके अगर जोरेंगे तो फाइनल कितना हो जाएगा 9 10 19 19 बटा 4 और यह उलड़ जाएगा तो एक बटा 2 हो जाएगा तो यह कैंसिल नहीं होने वाला तो 19 बटा कितना हो जाएगा आठ अब यह जो हमारा पड़ में संख्या आया दो बटे 5 नौ बटे 4 11 बटे 4 10 बटे 4 और 19 बटे 8 यह सभी पाच्चों जो पड़ में संख्या आया है यह दो और तीन के बीच की पड़ में संख्या ही होगा ठीक है अब यहाँ पे लिखेंगे अतहा दो और तीन के दो और तीन के बीच की पड़ में संख्या क्या होगे तो लिख देंगे 5 बटे 2,9 बटे 4,11 बटे 4,10 बटे 4 और 19 बटे 8 यही हमारा अंसर हो जाएगा यानि कि इसके बीच की पड़ में संख्या यह हो गया पाच अब हम इसको दूसरी विरी से निकालना सीखेंगे तो चलिए देखते हैं सबसे पहले क्या करना है इसके पाच के क्या करना है है तो एकुस से ज्यादा हम क्या करेंगे इसका समतुल् लिए अब 86 तो चसात्री 18 18 बटे 6 पाच पर में संख्या निकालन हो गया है अब यहां पर हर क्या हो गया है बरावर हो चुका है और अंस-अलग-अलग ine पाँच पड़िमे संख्या तो हम लिख सकते हैं दो और तीन के बीच की पड़िमे संख्या पड़िमे संख्या यहां जो होगा कितना होगा 12 बटे 6 है न इसका तो यहां पर लिख सकते हैं 13 बटे 6, 14 बटे 6, 15 बटे 6, 16 बटे 6, 17 बटे 6 और यहां 18 बटे 6 है पाच पर्मे संख्या हमारा निकल गया यानि इसके और इसके बीच दो और तीन के बीच की पाच पर्मे संख्या हमारा यह होगा तीन और तीन बटे 5 के बीच की चार पर्मे संख्या गयात करे चार पर्मे संख्या गयात करे तो हम कैसे गयात करेंगे देखिए सबसे पहले इस दोनों का LC हम लेंगे तीन और पाच तीन और पाच का लगुत्तम समाब बरता कर्था तलसा कितना हो जाएगा पंदरा अब चुकि यहां पे पंदरा तो इस पंदरा से हम इसमें क्या करेंगे गुना कर देंगे इसका समतुल्ले पर्मे संख्या गयात करेंगे देखिए से 2 बर्टा 3 इसमें भाग देंगे तो तो कितनी बार कट जाएगा सा पांच बार नीचे हम 5 से मिरका कर देंगे तो तेक यहां जाएगा पांधुना दास और पास तिया पन्दरा फिर हम 3 वत्टे 5 का निकालेंगे, तिन वत्टे 5 और 5 से भाग देंगे तो 3 बार कटेगा,Just 3Soft से गुना कर देंगे तो 3 तीया 9 और 5 तीया यहां पर कितना आया है,10 वत्ते 15 और यहां पर 9 वत्ते 15 ठीक है और चुकि हमको निकालना है चार पड़मे संख्या और यहां पे क्या रहा है पंद्रा बता के नीचे यानि हर तो बरावर है दोनों में इसका भी और इसका भी लेकिन उपर दस और नो है तो इसके बीचि की पड़मे संख्या तो नहीं हो रहाया यहाँ पे 10 बटे 15 है तो 10 बटे 15 में हम गुना करेंगे कितना से 5 से तो 5 दाही कितना हो जाएगा 50 और 15 पचे 75 हो जाएगा फिर यहाँ पे कितना 9 बटा 15 आया है इसमें भी हम 5 से गुना कर देंगे तो कितना होगा 9 पचे 45 और 15 पचे 75 अब यहाँ पे देखिए कि अंस दोनों अलग-अलग है यह 50 यह 45 है और यहाँ 75 है और यहाँ भी 75 यानि बता रहें 75 अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं आता हाँ दो बते यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं 50 बते 75 और 45 बते 75 के बीच 4 पड़ि में संख्या थीक है यह कौन-कौन सा हो सकता है तो देखिए कौन-कौन हो सकता है इसके बीच तो 45 बता 15 है तो आपको 46 बता 45 बटे 75 तो यहां पे 46 बटे 75 होगा फिर कितना हो जाएगा 47 बटे 75 और 49 बटा 75 और कितना चारी पड़े संक्या कहा है तो यहां पे 45 और 50 के बीच चार पड़े संक्या आ रहा है कौन कौन संक्या 46 बटे 75 और 49 बटे 75 ठीक है चलिए